नए हैं, पहली बार हैं, चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियोस को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा, क्योंकि इस चैनल पर टाइम टू टाइम बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस अपलोड होती रहती हैं। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम फटाफट शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले बात कर लेते हैं गाइडेंस एंड काउंसलिंग की, कि आखिर गाइडेंस एंड काउंसलिंग है क्या। तो गाइडेंस एंड काउंसलिंग की अगर हम बात करें तो ये कह सकते हैं कि भाई एजुकेशन के फील्ड में इस पॉइंट ऑफ टाइम पे गाइडेंस एंड काउंसलिंग ये बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट भी डालते हैं, डाल रहे हैं और साथ ही साथ इनका बहुत बड़ा रोल भी है। Guidance in simple term means to direct और provide assistance to someone who needs help. Guidance का मतलब सिंपल सा फंडा है कि आप किसी को डायरेक्ट कर रहे हो, किसी को डायरेक्शंस प्रोवाइड कर रहे हो, ऐसे लोगों को या ऐसे बच्चे को, किसी को भी एक्स वाई जेड जिसको हेल्प की रिक्वायरमेंट है। यानी कि अगर किसी को नीड है हेल्प की, आप उसे गाइडेंस प्रोवाइड कर रहे हो, उसको डायरेक्ट कर रहे हो, उसे बता रहे हो कि क्या काम करना है। मतलब एक्चुअली ये तो नहीं कह सकते गाइडेंस प्रोवाइड कर रहे हो, क्योंकि हम गाइडेंस को ही डिफाइन कर रहे हैं। इन शॉर्ट आप ये कह सकते हैं कि आप उसे डायरेक्शन दे रहे हैं, किस वे में उसे मूव करना है, क्या एक्शन उसको लेने हैं, तो दैट इज़ कॉल्ड गाइडेंस। अब अगर काउंसलिंग की बात करी जाए, सो अगर हम बात करें काउंसलिंग की, तो जनरली क्या होता है, गाइडेंस एंड काउंसलिंग को लोग सेम समझते हैं, बट ये डिफरेंट है। काउंसलिंग जो होती है वो एक एक्सपर्ट के थ्रू होती है, एक ऐसा पर्सन जो कि उस सब्जेक्ट में उसने मास्टरी करी होती है, एक पर्टिकुलर कोर्स किया होता है, और फिर वो ऐसे पर्टिकुलर पर्सन को अपनी, अ, जो प्रोफेशनल सर्विसेज है वो प्रोवाइड करता है जिसको कि प्रॉब्लम्स हो रही हैं, और उसको फिर उस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए या फिर उस प्रॉब्लम को फेस करने के लिए हेल्प चाहिए, गाइडेंस चाहिए, वो तो वो कहलाता है काउंसलर या फिर प्रोसेस ऑफ काउंसलिंग। अब यहाँ पे ऐसे ही बहुत सारे कुछ डेफिनेशंस मैंने रखे हैं पॉइंट्स में, आप इनको पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं कि guidance is a process of assisting individuals carried out on an ongoing basis so individuals can understand themselves, direct themselves and can act appropriately under the demand and circumstances of the family and community. तो आप ये भी कह सकते हैं कि गाइडेंस एक ऐसी प्रोसेस है जहाँ पे जो इंडिविजुअल्स हैं उनको कुछ इंस्ट्रक्शंस प्रोवाइड करे जाते हैं, उनको हेल्प करी जाती है, उनको डायरेक्ट किया जाता है ताकि वो जो भी प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं उनको ईजिली वो, अ, मतलब ओवरकम कर सकें या फेस कर पाएँ, साथ ही साथ फैमिली या कम्युनिटी की जो भी नीड्स हैं, रिक्वायरमेंट्स हैं, उनको वो फुलफिल कर पाएँ। जबकि यहाँ पे सिंपल सा वे है, लिखा भी है अगेन वही चीज़ जो मैंने आपको बताई थी कि गाइडेंस जो है वो एक्सपर्ट करते हैं on the basis of basic psychology of a person और सेवरल इंडिविजुअल्स। अगर आप एक ग्रुप पे कर रहे हैं तो again you are going to study their psychology, similar way में इंडिविजुअल पे कर रहे हैं तो भी आप साइकोलॉजी वहाँ पे स्टडी करते हैं और फिर उसको उसका सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं। अब बात आती है stakeholders की, क्योंकि टॉपिक मेन stakeholders है तो आखिर stakeholders होते कौन हैं। stakeholders जो होते हैं they are those who feel the impact of the project and have an influence on the implementation of the project in one way और अदर। यहाँ पे जो प्रोजेक्ट वर्ड यूज़ हो रहा है ये आपके गाइडेंस एंड काउंसलिंग के लिए है, ठीक है। तो मैं जी एन सी लिख रहा हूँ गाइडेंस एंड काउंसलिंग।
कहने का मतलब है स्टेक होल्डर वो सारे लोग हैं जिनके ऊपर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जो गाइडेंस एंड काउंसलिंग है उसका इम्पैक्ट पड़ता है और कहीं ना कहीं वो इसको इन्फ्लुएंस भी करते हैं। अब इसमें कौन कौन से लोग आते हैं? पहली चीज़ टीचर्स या फिर स्पेशल एजुकेशन टीचर्स, ये दोनों ही हैं। टीचर्स आप सभी को पता है, normally we all are teachers. Special education teachers जो हैं आजकल, क्योंकि लास्ट वीडियो में डिस्कस भी किया था कि बहुत सारे ऐसे कोर्सेज हैं जो कि स्पेशल एजुकेशन या इंक्लूजन से रिलेटेड है। जैसे कि इवन आज की डेट में जो बीएड है वो भी स्पेशल एजुकेशन के थ्रू होने लग गया है, यानी कि आप किसी एक स्पेशलाइजेशन को लेकर भी बीएड कर सकते हैं। इवन उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी जो है वो भी ऐसे कोर्सेज ऑफर करती है जहाँ पे बीएड अलग अलग कैटेगरी में है, जैसे कि बीएड विद फिजिकल डिसेबिलिटीज़ में भी है, बीएड विद हियरिंग एम्पायरमेंट में भी है, एंड सो ऑन। मतलब बहुत सारे उसमें आप एक स्पेशलाइजेशन लेके कर सकते हैं। तो ऐसे स्पेशल एजुकेशन टीचर्स होते हैं जिनको स्पेशली ट्रेन करा गया होता है चाइल्ड विद स्पेशल नीड्स के साथ डील करने में, तो ये भी एक स्टेक होल्डर है। Then students with disability, obviously ये तो स्टेक होल्डर होंगे ही होंगे क्योंकि ये पार्ट है उसका, इनके ऊपर डायरेक्ट इन्फ्लुएंस पड़ेगा। सोशल वर्कर्स भी होते हैं, स्कूल मैनेजमेंट एंड प्रिंसिपल मैंने सेम रखा है। वॉलंटियर अगेन वो लोग जो कि अपनी इच्छा से सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं या फिर इनको हेल्प कर रहे हैं C W S N child को। देन पेरेंट्स अगेन इसमें आ जाते हैं क्योंकि पेरेंट्स के ऊपर भी इनडायरेक्ट डायरेक्टली इसका इम्पैक्ट पड़ता है। इसके अलावा अगर आप चाहें तो कम्युनिटी, सोसाइटी, ये सारी चीज़ें भी डाल सकते हैं क्योंकि ऑब्वियसली इनके ऊपर भी या इनका इम्पैक्ट भी जो है वो इन बच्चों पे पड़ता है। अब अगर हम बात करें करियर गाइडेंस काउंसलिंग के जो प्रोग्राम्स हैं इनका इम्पैक्ट क्या है या क्या होगा, तो पहली चीज़ जो होती है कि जो आपका करियर गाइडेंस एंड काउंसलिंग है वो क्या करता है, वो डिफाइन करता है the level of input of all stakeholders. यानी कि इसके थ्रू आपको ये पता चल जाता है कि जो स्टेक होल्डर्स हैं उनका लेवल ऑफ इनपुट क्या होगा, या आप डिफाइन कर सकते हैं गाइडेंस एंड काउंसलिंग के थ्रू। कैसे भाई, आप जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं इनको इनके रोल बता सकते हैं कि आपको क्या करना है। जैसे कि एक एग्जाम्पल यहाँ पर है कि जो स्पेशल एजुकेशन टीचर्स होंगे उनका इन्वॉल्वमेंट होगा in issuance of instructional skills and formative assessment of the learner, कि जो भाई बच्चे हैं, लर्नर्स हैं, उनका असेसमेंट कैसे होगा, इंस्ट्रक्शंस कैसे उनको दिए जाएंगे, उनको ट्रेन करना जो है काम है। इवन जो स्पेशल एजुकेशन टीचर्स हैं आज की डेट में बहुत सारी एन जी ओज़ भी हैं जो क्या करती हैं, स्कूल्स को विजिट करती हैं और वहाँ के टीचर्स को जाके ट्रेन करती हैं। तो अगेन ये जो स्पेशल एजुकेशन टीचर है क्या कर रहे हैं, स्कूल पे इम्पैक्ट डाल रहे हैं, टीचर्स को काउंसल करते हैं, not only in case of students, ये बच्चों को भी गाइड करते हैं, काउंसल करते हैं, साथ साथ टीचर्स को भी गाइड और काउंसल करते हैं, टीचर्स को भी बताते हैं कि आपको कैसे डील करना है, किस सर्कमस्टेंसेज में क्या करना है, ठीक है, और कैसे बच्चों के साथ आप डील करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं। Then guidance and counselling programme for inclusive education in school. तो स्कूल में जब Inclusive Education है तो स्कूल के ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। गाइडेंस एंड Counselling programme जो होगा इसके थ्रू आपने डिज़ाइन किया होता है सारी चीज़ें कि कैसे एक बच्चा जो है अपने पर्सनल, सोशल या फिर लर्निंग, करियर इंडिपेंडेंस अचीव करेगा या ऑब्जेक्टिव इनसे रिलेटेड अचीव करेगा।
तो ये career guidance and counselling programme के थ्रू ही पॉसिबल होता है और ये रोल यहाँ पे स्कूल का इसलिए आ जाता है क्योंकि स्कूल ही इसको इंप्लीमेंट कर रहा होता है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो career guidance and counselling programmes होते हैं वो स्कूल को भी क्या करते हैं, स्कूल को पूरा का पूरा स्कूल का जो एनवायरनमेंट है उसे चेंज कर देते हैं, जिसके थ्रू जो एक बच्चा है उसके पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स हों, चाहे सोशल ऑब्जेक्टिव्स हों, लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हों, करियर इंडिपेंडेंस हो, कुछ भी हो, वो सारी चीज़ें इसके थ्रू अचीव करी जा सकती हैं। सो, ऐसे में जो ये गाइडेंस एंड काउंसलिंग है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, क्योंकि ये बच्चे दूसरे बच्चों से डिफरेंट होते हैं। तो अगर प्रॉपर गाइडेंस एंड काउंसलिंग करी जाए स्कूल में तो उससे बेनिफिट ये मिलेगा कि ये जो बच्चे हैं इनका ओवरऑल डेवलपमेंट भी अच्छे तरीके से होगा, साथ ही साथ वो सोसाइटी के साथ मिलजुल के जो रहें रहना है वो सीख वहाँ पर पाएंगे। अब अगर बात करी जाए सी डब्ल्यू एस एन वाले बच्चे यानी जो चाइल्ड विद स्पेशल नीड्स हैं उनके एजुकेशन की, तो उनके एजुकेशन में सबसे इंपॉर्टेंट या बड़ा जो एक बैरियर है, रुकावट है, वो कहीं ना कहीं उनके पेरेंट्स का इन्वॉल्वमेंट ना होना है। यानी कि उनके पेरेंट्स क्या करते हैं, बच्चे को स्कूल तो भेज देते हैं लेकिन वो उसके साथ इन्वॉल्व नहीं होते हैं, तो ये एक प्रॉब्लम है। सेकंड पॉइंट में आप देख भी सकते हैं, मैंने मेंशन किया है कि in most cases parents send their children to school but they are not involve in aspect of inclusion such as assessment, decision making and education of their child. इस टाइप की चीज़ों में चाहे असेसमेंट हो, चाहे डिसीजन मेकिंग हो, चाहे एजुकेशन ऑफ देयर चाइल्ड हो, उसमें वो इन्वॉल्व नहीं होते हैं। तो ये जो गाइडेंस प्रोग्राम्स होते हैं, Counselling प्रोग्राम्स होते हैं, इनके थ्रू क्या होता है, पेरेंट्स को भी इसमें इन्वॉल्व किया जाता है, यानी उनको बताया जाता है, समझाया जाता है, तो जिसके थ्रू अल्टीमेटली क्या होगा कि वो भी जब इन्वॉल्व होंगे तो ऑब्वियसली बच्चे को इसका बेनिफिट मिलेगा, सोसाइटी को इसका बेनिफिट मिलेगा। Parent guidance and counselling program will motivate parent to improve themselves in the process of education for children with special needs. The involvement and cooperation of the parent in the education of special need children are very important. तो सिंपल सा फंडा है कि भाई अगर आप पेरेंट्स को इन्वॉल्व करेंगे तो they are going to motivate their child also, as well as इससे मोटिवेशन जो है वो सोसाइटी को भी मिलेगी। तो बेनिफिट दोनों का है, यानी कि गाइडेंस प्रोवाइड किया, पेरेंट्स भी मोटिवेट हुए, पेरेंट्स के मोटिवेट होने से पेरेंट्स का इन्वॉल्वमेंट हुआ, पेरेंट्स का इन्वॉल्व होने से क्या होगा, सोसाइटी में अगर कुछ लोग ऐसे उसको बिलोंग करते हैं कैटेगरी को जिनको कि निगलेक्ट करा जा रहा है, या फिर वो सी डब्ल्यू एस एन जो बच्चे हैं उनको निगलेक्ट करते हैं, तो कहीं ना कहीं वहाँ पर उनका माइंडसेट भी जो है वो चेंज होगा। सो नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है वो है guidance and counselling for principal and management, यानी कि जो प्रोग्राम्स हैं गाइडिंग एंड काउंसलिंग वाले, आखिर ये प्रिंसिपल्स या फिर मैनेजमेंट को कैसे अफेक्ट करते हैं। तो सिंपल सा फंडा ये है कि पहली चीज़ आपको जाननी पड़ेगी कि भाई ये जो चाहे मैनेजमेंट हो चाहे प्रिंसिपल हो, ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं स्कूल मैनेजमेंट के लिए और साथ ही साथ स्कूल की रनिंग के लिए। सो ऐसे में इनका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल हो जाता है। साथ ही साथ they act as a director of the project and head the operation. तो इसका मतलब सिंपल सा है कि आप कोई भी करियर या फिर गाइडेंस के प्रोग्राम अगर लेके आएंगे तो उसमें रोल प्रिंसिपल एंड मैनेजमेंट का बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि यही प्रोजेक्ट को क्या करेंगे, डायरेक्ट भी करेंगे और यही उन ऑपरेशंस को हेड भी करेंगे, जितनी एक्टिविटीज़ वहाँ पर होंगी उन सबके लिए रिस्पॉन्सिबल भी यही है। तो इनकी गाइडेंस एंड Counselling बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव है इंक्लूजन का, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं इनको काउंसिल करके, कन्विंस करके बहुत सारी चीज़ें जो है वहाँ पे हो सकती हैं। अब एक पॉइंट ये भी है कि भाई ये रिस्पॉन्सिबल भी होते हैं for providing resources that are required for the effective achievement of the goal of inclusion, क्योंकि अल्टीमेट, अ, जो रिसोर्स है स्कूल के अंदर वो कहाँ से आएगा, मैनेजमेंट और प्रिंसिपल ही प्रोवाइड करेंगे। सो ऑब्वियसली ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं इस चीज़ के लिए, तो इनकी गाइडेंस एंड काउंसलिंग बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती है, यानी कि इनको मोटिवेट किया जाए, इनको गाइड किया जाए, तो ऑब्वियसली इंक्लूजन का जो ऑब्जेक्टिव है वो इजीली अचीव हो पाएगा। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनके बेसिस पे आप लिख सकते हैं। सो, ऐसे ही स्टूडेंट्स की अगर हम बात करें, मैंने यहाँ पे पॉइंट्स रखे नीचे इसके, क्योंकि हम बहुत बार इससे पहले वाले जो वीडियोज़ हैं जहाँ पे हमने चाइल्ड विद स्पेशल नीड की बात करी है, कहीं ना कहीं Inclusive Education की इंपॉर्टेंस की बात करी गई है, तो उन्हीं इंपॉर्टेंस में से आप अगर करियर गाइडेंस के लिए पॉइंट्स पिक करना चाहें तो बहुत सारे हो सकते हैं, क्योंकि काउंसलिंग के थ्रू आप क्या करते हैं, किसी को गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं। तो जो सी डब्ल्यू एस एन वाले बच्चे होते हैं ये क्या होते हैं, आपने इनके बारे में पढ़ा ही होगा अगर आपने पॉइंट्स कवर करें हैं कि भाई ये प्रॉब्लम में होते हैं बहुत बार। तो ऐसा होता है सोसाइटी जनरली इनको निगलेक्ट करती है, इनकी खुद की फैमिली इनको निगलेक्ट करती है, इनको वो ड्यू रिकग्निशन नहीं मिलती जो कि सोसाइटी से नॉर्मल बच्चों को मिलती है। तो ऐसे में क्या होता है, ये बच्चे डिप्रेस्ड होते हैं कई बार। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आप उनको गाइडेंस एंड काउंसलिंग करेंगे, यानी कि इनकी काउंसलिंग कर रहे हैं, गाइडेंस प्रोवाइड कर रहे हैं, तो it is going to motivate them, they will feel like कि they too are important for this society and उनको अपनी वर्थ समझ में आएगी जो जिसके थ्रू उनको आगे बेनिफिट मिलेगा। इस टाइप से आप यहाँ पे पॉइंट लिख सकते हैं। साथ ही साथ इन बच्चों को प्रॉपर जो है वो डायरेक्शन मिलता है थ्रू गाइडेंस एंड काउंसलिंग। भाई काउंसलिंग अगर आप करेंगे आपके पास, मतलब क्योंकि काउंसलिंग एक्सपर्ट कर रहे होते हैं, तो फॉर श्योर उनके पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशन रिलेटेड, uh, टू जो भी टाइप्स ऑफ डिसेबिलिटीज़ हैं, या फिर बच्चे का अगर इंटरेस्ट किसी चीज़ में है, वो किसी चीज़ को परस्यू करना चाहता है, तो उसमें उसको हेल्प कर सकते हैं। मान लेते हैं किसी बच्चे के अंदर डिसेबिलिटीज़ है बट उसका इंटरेस्ट म्यूज़िक में बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे सिचुएशन में जो, अ, काउंसलर्स होंगे, टीचर्स होंगे, उसे गाइड कर सकते हैं फाइनली कि वो म्यूज़िक की तरफ जाए, या फिर अगर इन केस वो थोड़े बहुत स्पोर्ट्स खेल सकता है और उन स्पोर्ट्स में उसका इंटरेस्ट है, तो आज की डेट में तो आपको पता है कि बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ इससे रिलेटेड भी हैं जहाँ पे जो चाइल्ड विद स्पेशल नीड्स हैं उन्होंने बहुत अच्छा इवन स्पोर्ट्स के केस में भी किया है कई बार। तो ये सारी चीज़ें जो होंगी वो किसके थ्रू होंगी, काउंसलिंग एंड गाइडेंस के थ्रू होंगी। साथ ही साथ this is going to encourage them to achieve something better in life. तो ये सारे कुछ पॉइंट्स हैं स्टूडेंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपके गाइडेंस एंड काउंसलिंग के, तो इस टाइप से आप इसको लिख पाएंगे। रेस्ट अगर हम बात करें यहाँ पर जो stakeholders और थे, जैसे कि वॉलंटियर्स थे या फिर सोशल वर्कर्स थे, तो उनके केस में भी सेम चीज़ है। तो सोशल वर्कर्स होते हैं, they are a part of society, ये सोसाइटी में ही होते हैं, तो ऐसे में जो सोसाइटी होती है उसमें इनका इम्पैक्ट भी बहुत ज़्यादा होता है। तो अगर इनकी काउंसलिंग करी जाए, इनको गाइडेंस प्रोवाइड किया जाए, तो ये भी सोसाइटी में जो भी, अ, थॉट्स हैं उनको चेंज करने में आपकी हेल्प कर सकते हैं। उनको जो लोगों का आउटलुक है, जो लोगों का परसेप्शन है, अ, चाइल्ड विद स्पेशल नीड्स को लेके, उनको कहीं ना कहीं रिप्लेस करने में हेल्प कर सकते हैं, जिससे कि सोसाइटी जो है वो रिकग्निशन भी देगी और एक्सेप्ट भी करेगी सी डब्ल्यू एस एन बच्चों को, यानी कि जो चाइल्ड विद स्पेशल नीड्स हैं। तो ये था आज का वीडियो। आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching the video.